हाय गाइस, इस वीडियो में मैं आपको permutation of a string print करने का बहुत ही इंटरेस्टिंग एल्गोरिथम बताऊंगा जो रिकर्सिव नहीं है, जो BFS DFS पे डिपेंड नहीं करता है। ठीक है, जैसे ABC की टोटल 6 परम्यूटेशंस होती हैं। क्या होती हैं वो? ABC, ACB, BAC, BCA, CAB और CBA। यही प्रिंट करने के लिए मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग iterative एल्गोरिथम बताऊंगा, ज़रा सुनिएगा। देखिए, अगर आपको लेंथ 3 दी है तो 3 फैक्टोरियल हमारे पास 6 परम्यूटेशंस होती हैं। तो जो 0, 1, 2, 3, 4 और 5 नंबर है ना, उनमें एक इंडिविजुअल परम्यूटेशन की इंफॉर्मेशन छुपी हुई है। ज़रा एल्गोरिथम देखिएगा, देखिएगा मैं क्या करूँगा। सबसे पहले हमने देखा ABC है तो हमने जाना कि कितनी परम्यूटेशंस होंगी। लेंथ है 3 तो 3 फैक्टोरियल 6 परम्यूटेशन होंगी। अब मैंने 0 से इसकी पहली परम्यूटेशन निकालने की कोशिश करूंगा। कैसे करूंगा? A0 B1 C2, मैं पहला डिवीजन 3 से करूंगा जितनी इसकी लेंथ है। रिमाइंडर आया 0, तो मैं इसमें से 0th character को निकाल के प्रिंट कर दूंगा। इनके इंडेक्स अब B0 और C1 बन जाएंगे क्योंकि वो तो रिमूव हो गया, तो इनके इंडेक्स चेंज हो जाएंगे, ये हो जाएंगे। अगला डिवीजन मैं 2 से करूंगा। पता है मैं 2 से क्यों डिवाइड कर रहा हूँ? क्योंकि मैं इन दोनों में से एक कैरेक्टर चाहता हूँ प्रिंट हो। तो 2 से डिवाइड करते हैं तो रिमाइंडर 0 या 1 आता है। मैंने 2 से डिवाइड किया, रिमाइंडर फिर 0 आया, तो मैंने इसको निकाला और प्रिंट कर दिया। जब इसको निकाला तो C का इंडेक्स अब 0 हो गया। तीसरा डिवीजन मैं 1 से करूंगा तो फिर 0 आया, तो मैंने इसको निकाला और प्रिंट कर दिया। तो जो रिमाइंडर आया मैं उस पोजीशन को प्रिंट कर देता हूँ। आपको 0 से समझ में नहीं आया होगा, आपको मैजिक समझ में आने लगेगा जब मैं 1, 2, 3, 4 और 5 के लिए भी कर जाऊंगा। पहला हमारा प्रिंट हो चुका है, अब 1 के लिए करके दिखाता हूँ, ध्यान से देखिएगा। इनिशियल हम स्टार्ट हुए A0 B1 C2 के साथ, मैंने 3 से डिवाइड किया, रिमाइंडर 1 आया, तो मैं इसको निकाल कर प्रिंट कर दूंगा। अब इसका इंडेक्स 1 हो जाएगा। अगला डिवीजन 2 से करूंगा, 0 को डिवाइड किया तो 0 रिमाइंडर आया, ठीक है, तो हमने इसको निकाल कर प्रिंट कर दिया। अब C 0th position पे आ गया। अब 1 से डिवीजन किया, रिमाइंडर 0 आया, तो C को निकाल के प्रिंट कर दिया, BAC बन गया। ठीक है, अब हम करके दिखाते हैं आपको यही काम। ये 0 के लिए करके दिखाया, ये 1 के लिए करके दिखाया, अब यही काम मैं आपको 2 के लिए करके दिखाऊंगा। फिर शुरू होते हैं, आपको एक और ये ABC और BAC मिल चुका है। आपको 2 की जब 3 2 1 से डिवीजन करेंगे तो आपको एक और परम्यूटेशन दिखाई देगी। 3 0 ज़ा 2 रिमाइंडर आया, तो इसको निकाल के प्रिंट कर दिया। 2 से 0 को डिवाइड किया तो 0 रिमाइंडर आया, इसको निकाल के प्रिंट कर दिया और अब B 0th index पे आ गया। 1 से डिवाइड किया तो 0 रिमाइंडर आया, तो B को निकाल के प्रिंट कर दिया। तो आपको 3 परम्यूटेशन मिली हैं। 0 को आप यूज़ कर चुके, 1 को यूज़ कर चुके, 2 को यूज़ कर चुके, अब 3 को यूज़ करेंगे। 3 से डिवाइड किया तो 1 क्वोशेंट आया और 0 रिमाइंडर, 0 रिमाइंडर आया तो ए को निकाल के प्रिंट कर दिया। इनके इंडेक्स B0 और C1 हो गए हैं। 2 से डिवाइड किया तो इस बार 1 रिमाइंडर आया तो C को निकाल के प्रिंट कर दिया। 1 से डिवाइड किया तो 0 रिमाइंडर आया तो B0 को निकाल कर प्रिंट कर दिया, तो ACB एक और परमुटेशन आ गई। अब 4 के साथ यही काम होते हुए देखिएगा, A0 B1 C2। 3 से डिवाइड किया तो एक रिमाइंडर आया तो मैंने इसको निकाला और प्रिंट कर दिया, इसका इंडेक्स अब 1 हो गया। 2 से डिवाइड किया तो 1 रिमाइंडर आया, C को निकाला और प्रिंट कर दिया। 1 से डिवाइड किया तो 0 रिमाइंडर आया, इसको निकाल कर प्रिंट कर दिया। अब 5 के लिए देखिएगा, तो A0 B1 C2 से हर बार स्टार्ट होते हैं। 3 से डिवाइड किया तो 2 रिमाइंडर आया, निकाल कर प्रिंट कर दिया। 2 से डिवाइड किया तो 1 रिमाइंडर आया, निकाल कर प्रिंट कर दिया। 1 से डिवाइड किया तो 0 रिमाइंडर आया, निकाल कर प्रिंट कर दिया। ठीक है, तो ABC था। सबसे पहले फैक्टोरियल निकालने, 0 से लेकर फैक्टोरियल तक का लूप चलाएं। 0 के लिए करेंगे, 1 के लिए करेंगे, 2 के लिए करेंगे, 3 के लिए करेंगे, 4 के लिए करेंगे, 5 के लिए करेंगे। हर एक एक परमुटेशन को रिप्रेजेंट करता है। उसमें से वो परमुटेशन निकालने के लिए पहले 3 से डिवाइड करेंगे ताकि पहला इंडेक्स 0 1 2 में से एक आए। फिर 2 से डिवाइड करेंगे ताकि रिमाइंडर 0 या 1 आए, क्योंकि दो ही कैरेक्टर बचे होंगे। तीसरा डिवीजन 1 से करेंगे ताकि रिमाइंडर 0 ही आए। ठीक है, तो आपको एक एक परमुटेशन मिलती जाएगी। तो आपको हो सकता है ये वाला पार्ट वीडियो का 2-3 बार देखना पड़े। अब मैं ऐसा करता हूँ तो मुझे string मिली है, तो सबसे पहले मुझे फैक्टोरियल चाहिए, तो फैक्टोरियल का कोड लिखूंगा, पब्लिक स्टैटिक इंट फैक्टोरियल, जिसको n पास करोगे तो वो n का फैक्टोरियल दे दे। Int val equal to 1 for int I equal to 2 से लूप चलाया, I less than equal to n तक लूप चलाया, I plus plus, val into equal to I, val के अंदर i की बढ़ती हुई वैल्यूज को मल्टीप्लाई कर लिया, तो यहाँ से हमें फैक्टोरियल मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर सबसे पहले हमको string की लेंथ चाहिए, ठीक है, उससे फैक्टोरियल आ जाएगा। फैक्टोरियल आ गया। लूप कहाँ से कहाँ चलेगा, 0 से चालू होगा, फैक्टोरियल तक जाएगा नहीं, उससे छोटा, 6 के लिए 5 तक गया था। ठीक है, अब हमारा डिवाइजर, ये देखिएगा डिवाइड कैसे करेंगे हम। फॉर इंट डिवाइजिंग जो स्टार्ट होगी वो string की लेंथ n से स्टार्ट होगी हर बार। 3 से पहले डिवाइड करेंगे, फिर 2 से, फिर 1 से, और ग्रेटर देन इक्वल टू 1 तक डिवीजन होगा ऐसे। ठीक है, यहाँ पर आप हम हर बार जब शुरुआत करते थे तो हर बार ABC से शुरुआत करते थे, हर बार ओरिजिनल string से शुरुआत करते थे। तो स्ट्रिंग बिल्डर में ओरिजिनल string को पकड़ लीजिए, क्योंकि आपको रिमूव करना पड़ेगा, इसलिए string ना यूज़ करें, स्ट्रिंग बिल्डर यूज़ करें, आपको डिलीट करना पड़ेगा। तो स्ट्रिंग बिल्डर में आपने string को कैच किया। ठीक है, अब आप क्या करेंगे, जो आपके पास ये n है, आपके पास जो डिवाइज़र है, उससे आप जो बाहर आपके पास आई चल रहा है उसको एक टेम्परेरी में पकड़ लीजिए, आई को डिस्टर्ब नहीं करेंगे क्योंकि आई तो लूप को कंट्रोल करेगा, तो टेम्प में पकड़ लिया। तो अब ये देखिए, मतलब मैंने क्या बोला कि पहले 0 के लिए करेंगे, फिर 1 के लिए, फिर 2 के लिए, फिर 3 के लिए, फिर 4 के लिए, 5 के लिए। तो आई हमें वो 0 1 2 3 4 5 वैल्यू देने वाला है, तो उस आई को नहीं परेशान करेंगे क्योंकि इसको बाहर वाला लूप कंट्रोल करना है। आई की वैल्यू टेम्परेरी में पकड़ ली, अब उस टेम्प को परेशान करेंगे। तो टेम्प को जब मैंने डिवाइड किया तो क्वोशेंट क्या आया, टेम्प डिवाइड बाय डिविजर, और रिमाइंडर क्या आया, टेम्प मॉडुलस डिविजर। ठीक है, अब रिमाइंडर के हिसाब से डिसाइड होगा कि क्या प्रिंट होगा। जो रिमाइंडर आया उसी करेक्टर को हम प्रिंट करते थे, तो system.out.print remainder वाला character string builder dot char at remainder वाला करेक्टर निकाला और प्रिंट कर दिया। प्रिंट लाइन नहीं, प्रिंट किया बस, और उसको फिर डिलीट भी कर दिया क्योंकि वो ओरिजिनल स्ट्रिंग में रहना नहीं चाहिए, तो रिमाइंडर वाला हो गया। ठीक है, अब आपका नंबर जैसे 4 था तो 4 से नंबर 1 बन जाता है ना, जो इस बार का क्वोशेंट होता है वो अगली बार का नंबर होता है। तो टेम्प आपका क्या बन गया अगली बार, जो इस बार क्वोशेंट आया था। ठीक है, तो टेम्परेरी को आपने छोटा कर लिया, ये आपका काम हो गया, फाइन। या इसको आप यूँ भी कर सकते थे, या ठीक है इसको और छेड़ने की जरूरत नहीं है। डिवाइज़र अगली बार एक कम हो चुका होगा, टेम्परेरी भी छोटा हो गया है। देखिए पहली बार आप n से डिवाइड करें, अगली बार n-1 से, अगली बार n-2 से, तो पहली बार आप 3 से डिवाइड कर रहे थे, फिर 2 से, फिर 1 से, 3 से 2 से 1 से। पहली बार 4 डिवाइड हो रहा था, फिर जो क्वोशेंट आया 1 आया वो डिवाइड हो रहा था, फिर अगला क्वोशेंट जो 0 आया फिर वो डिवाइड हो रहा था। तो जो मैंने क्वोशेंट निकाला डिवाइड करके, अगली बार टाइम में वही डाल दिया ताकि वो अगली बार डिवाइड हो। ठीक है, तो I think this is fine. System.out.println करना ना भूलें ताकि एक प्रिंट हो चुके हो परमुटेशन। तो इसको चला के देखते हैं ABC के लिए क्या आंसर लाता है ये। ABC BAC CAB ACB BCA CBA। Submit करके देखते हैं, करेक्ट आंसर। उम्मीद करता हूँ ये ट्रिक आपको समझ में आई होगी। तो असल में कैसा था ये, ऐसा था कि मुझे मालूम था कि 6 परमुटेशंस हैं, तो मुझे मालूम था 0 से लेकर 5 तक के नंबरों में वो इन्फॉर्मेशन छुपी हुई है, वो इन्फॉर्मेशन बस उनमें से बाहर निकालनी थी। तो मैंने पहला डिवीजन 3 से क्यों किया, क्योंकि पहला चॉइस 3 कैरेक्टर में से कोई सा भी हो सकता है। देखिए ना, यहाँ पे एक रीज़न है कि मैं पहली बार 3 से डिवाइड कर रहा हूँ, फिर 2 से, फिर 1 से, क्योंकि पहले 3 कैरेक्टर हैं A0 B1 C2, तो 3 से डिवीजन करूंगा तो रिमाइंडर 0 1 या 2 आ सकता है, तो ये या ये सिलेक्ट करने को मिलेगा। फिर इनमें से मान लो ये सिलेक्ट हो गया, अब 2 ही बचे हैं 0 और 1, 2 से डिवाइड करते तो रिमाइंडर 0 या 1 आता है, तो मैं इनमें से एक में इंटरेस्टेड था। फिर जब मान लो ये भी निकल गया, तो आखिरी डिवीजन 1 से क्यों किया, ताकि 1 से डिवाइड करते तो रिमाइंडर की गारंटी होती है 0 ही आएगा, हमें मालूम है एक ही कैरेक्टर बचा है, फिर वही उठाना है, तो इसलिए मैं 3 2 1 से डिवीजन कर रहा था। ठीक है, उम्मीद करता हूँ ये ट्रिकी सा अप्रोच आपको समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले सवाल में। Thank you very much.